स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। इस वीडियो में आज हम कंप्लीट बात करने वाले हैं कि आपका जो रिजल्ट है ITI Result, उसके बारे में कब अपडेट होगा, जो ड्राइंग का बैक पेपर हुआ उनका रिजल्ट आया या नहीं आया, आया तो किसका किसका आया, कब आया, कब और आएगा, जो बैक पेपर अभी हो रहे हैं लेफ्ट ओवर ट्रेनीज़ के या जो सप्लीमेंट्री एग्जाम होंगे उनका रिजल्ट कब आएगा। बट उस सबसे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है यार, ज़रूर पढ़ाई करो आप लोग। इतने सारे कंटेंट्स अवेलेबल हैं, भारत स्किल से ही सारे क्वेश्चन आ रहे हैं, उसके बाद भी अगर आप लोग फेल हो रहे हो ना तो आप इतने परेशान होने वाले हो आगे आने वाले टाइम में। जिनके एग्जाम है ये उनके लिए है, उनसे पूछो जिनके रिजल्ट्स में एक नंबर दो नंबर से जिनका बैक पेपर है या जो ग्रेस मार्क के लिए वेट कर रहे हैं, ऑलरेडी नोटिस आ गए, सब कुछ हो गया, दो महीने हो गए, बट वो अभी तक परेशान है, ना उनका मार्कशीट आ रहा है ना उनका सर्टिफिकेट आ रहा है। नो डाउट DGT भी ट्राई कर रही लेकिन नहीं हो पा रहा है क्योंकि कैंडिडेट बहुत ज़्यादा हैं। तो आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है, पढ़ाई करो, ऐसी नौबत ना आए आपके साथ भी कि आपका भी एक नंबर दो नंबर से आप फेल हो जाओ और उसके बाद आप परेशान रहो, दो साल के कोर्स को तीन साल चार साल में आप देखते रहो कब एग्जाम होगा कब आपका रिजल्ट आएगा। तो पहले तो आपके लिए सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट है, वार्निंग है, आपके लिए सुझाव है, जो भी समझ लो वो है हमारी तरफ से कि पढ़ाई करो आप लोग, ठीक है। एग्ज़ाम से पहले ही मत पढ़ो, एग्ज़ाम के काफ़ी पहले से पढ़ना शुरू कर दो। पूरी थ्रू आउट आप ITI चलो नहीं पढ़ते हो, कई बार आप लोग सोचते हो क्या है चलो ठीक है पढ़ लेंगे, एग्ज़ाम से पहले तो अच्छे से पढ़ लो कम से कम, इस भरोसे मत जाओ वहाँ कोई आपको बता देगा या कुछ आप देख लोगे कहीं से। ऐसे करोगे तो फिर यही होगा जो अभी बाकी सारे कैंडिडेट्स का हो रहा है कि वो वेट कर रहे हैं कब रिजल्ट आएगा कब मार्कशीट आएगी, और ना रिजल्ट पा रहे हैं ना मार्कशीट पा रहे हैं, बस वो परेशान हैं। एक जहाँ से दूसरी जहाँ पे वो कमेंट्स कर रहे हैं कब क्या होगा, कोई उनकी हेल्प करने वाला नहीं मिल पाता। इवन हम लोग भी कोशिश करते हैं कांटेक्ट करने की, चाहे डीजीटी से चाहे जहाँ से, वहाँ से रिप्लाई यही आता है कि रिजल्ट प्रोसेस हो रहे हैं। उसके आगे हम लोग भी क्या कर सकते हैं, आपको सिर्फ सिर्फ एक अपडेट दे सकते हैं, जानकारी दे सकते हैं, सुझाव दे सकते हैं, आपकी हेल्प कर सकते हैं, बस इतना ही कर सकते हैं यहाँ पे। और यूट्यूब पे हम क्या कर सकते हैं आपके लिए, या टेलीग्राम पे भी हम क्या कर सकते हैं आपको बता ही पाएंगे, जो इन्फॉर्मेशन हमारी तक आएगी वो। तो अब यहाँ बात करते हैं रिजल्ट की। तो रिजल्ट जो ईडी एंड Practical का एग्ज़ाम हुआ था बारह मार्च को, या यूपी में हुआ था बाद में बाईस तेईस मार्च में के आसपास, उनके जो रिजल्ट्स हैं वो अपडेट होने स्टार्ट हो गए हैं, बट सभी के नहीं हुए हैं। हाँ, हमारे पास कुछ ऐसे रोल नंबर्स हैं, कुछ ऐसे कैंडिडेट ने अपना स्क्रीनशॉट भेजा कि सर अब हम पास हो गए, हमने बैक पेपर दिया था, हमारा रिजल्ट अपडेट हो गया। तो ईडी एंड Practical के जो मार्क्स हैं वो अपडेट होने शुरू हो गए हैं, बट सभी के नहीं हुए हैं, ये ध्यान रखिएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ एक दो रिजल्ट्स। यहाँ पे आप देख सकते हैं हिमांशु दुबे जी हैं, ईडी में इनके नौ नंबर थे, ठीक है। ईडी में कितने नंबर थे? नौ नंबर। इन्होंने आज ही हमको अपना रिजल्ट दोबारा भेजा है, मैं वो स्क्रीनशॉट आपको दिखा देता हूँ। कई बार हम रिजल्ट चेक करते हैं तो आप लोगों को लगता है तो बस फेक रिजल्ट है, पहले से ही पास रहा होगा। आप यहाँ देख सकते हैं ये फेल थे, यहाँ आप देख सकते हैं अभी इन्होंने जो रिजल्ट भेजा ईडी में इनको सत्रह नंबर मिल गए, इनका पेपर बैक पेपर हुआ था। साथ ही ये ट्रेड थ्योरी में फेल थे, इनका ट्रेड थ्योरी में थर्टी थ्री नंबर हो गया। ट्वेंटी फाइव नंबर थे तो इनको ग्रेस मार्क मिल गया है। ट्वेंटी फाइव के पहले भी इनके नंबर और कम थे तो इन्होंने उसके लिए ग्रीवेंस रेज किया था, फिर ट्वेंटी फाइव हुए, फिर ट्वेंटी फाइव से इनको ग्रेस मार्क मिला और इनके थर्टी थ्री हो गए। अभी ये फाइनली जो ये fail in engineering drawing and trade theory था, इनका अभी यहाँ पे पास रिजल्ट दिख रहा है। सॉरी, हाँ ये है रिजल्ट, सॉरी वहाँ पे हम जो है ये है यहाँ पे रिजल्ट आप देख सकते हैं। इंजीनियरिंग ड्राइंग में इनके 25 नंबर है। वो गलती से हमने एक मतीन अहमद एक स्टूडेंट है, उन्होंने उनका हमने रिजल्ट ओपन कर दिया था, उनका भी बैक पेपर था बट वो पास हो गए। ये है हिमांशु दुबे जी का रिजल्ट। इसमें आप देखते हैं ट्रेड थ्योरी में भी इनके 33 नंबर्स आ गए एंड जो इंजीनियरिंग ड्राइंग में इनके फेल थे 9 नंबर थे, इन्होंने बैक पेपर दिया, अब इनके 25 नंबर यहाँ पे हो गए हैं। एंड आप यहाँ रिजल्ट का सेशन भी देख सकते हैं, क्या दिखा रहा है, जुलाई 2022 दिखा रहा है। पहले ये क्या दिखा रहा था, ये दिखा रहा था पहले जुलाई 2021, क्योंकि इन्होंने बैक पेपर दिया, एक साल इनका बढ़ा, अभी 22 में इन्होंने एग्जाम दिया तो इनका एग्जाम सेशन जुलाई 2022 कंसीडर किया गया। पहले एग्जाम्स क्योंकि जुलाई टू जुलाई, अगस्त टू अगस्त होते थे, बट अभी डीजीटी क्या कर रहा है, throughout the year continue exam चले जा रहे हैं, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट परेशान हैं, बहुत सारे कैंडिडेट का बैक पेपर है इस वजह से, ठीक है। तो ये भी एक सहूलियत हुई, नहीं तो आपको छः छः महीने एक एक साल वेट करना पड़ता था एग्जाम के लिए। तो ये पास हो गए। सेम एक और स्टूडेंट है मतीन अहमद, उनका भी रिजल्ट फेल था, उनका भी रिजल्ट अपडेट हो गया, वो भी पास हो गए हैं, ठीक है। ये आप देख सकते हैं मतीन अहमद, यहाँ पे आप नाम देख लीजिए, इनका ईडी में कितना नंबर है, पंद्रह नंबर है, ठीक है। ईडी में ये फेल थे, ठीक है। इसके बाद अब आपको दिखाते हैं, अब यहाँ पे आप देखिए क्या हो गया, इनका ईडी में हो गया सत्रह नंबर, इनको क्या मिल गया, ग्रेस मार्क मिल गया। जो ईडी में ग्रेस मार्क मिलने वाले थे वो इन्हें मिल गया। इन्होंने बैक इन्होंने बैक पेपर नहीं दिया था बट ईडी में इनको ग्रेस मार्क मिला और इनका सत्रह नंबर हो गया। अब ये क्या हो गए, पास हो गए, ठीक है। तो ये कुछ अपडेट्स थी जो हमारे पास स्क्रीनशॉट आए थे प्रॉपर, ऐसा नहीं हमने चेक किया रिजल्ट्स को, एंड इनके जो ग्रीवेंस थे वो भी हमने चेक किए, वो भी रिड्रेस्ड हो चुके हैं, मतलब वो भी क्लोज हो चुके हैं, बट इनको ग्रेस मार्क मिल गया, इसलिए अब इनका क्या है, marksheet and certificate generate हो जाएगा, ये यहाँ पे पास हो चुके हैं, ठीक। तो इसी तरह से आपका भी रिजल्ट अपडेट हो गया होगा, एंड नहीं हुआ है तो वेट करिए, आपका हो जाएगा। जैसा डीजीटी से आ, पता चला है कि यहाँ पे क्या हो रहा है, जो रिजल्ट्स हैं by state by ITI update होते जा रहे हैं, तो मे बी मई एंड तक, ठीक है, मई एंड तक सभी के रिजल्ट्स लगभग अपडेट हो जाएंगे, सभी को जो ग्रेस मार्क्स हैं वो भी मिल जाएंगे, ठीक है। तो सबके रिजल्ट्स आ जाएंगे। अगर आपके भी नहीं आए तो ज़रूर बताइएगा कमेंट में, अभी तक आपका रिजल्ट अपडेट नहीं हुआ या नहीं आया, एंड अगर आ गए हैं तो वो भी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब बात करते हैं जिनके बैक पेपर या लेफ्ट ओवर ट्रेनीज को जो एग्ज़ाम चल रहे हैं उनका रिजल्ट कब आएगा, ठीक है। तो एग्ज़ाम अभी चल रहे हैं आपके, एंड थ्रू आउट मई, पूरे मई मंथ तक आपके एग्ज़ाम लगभग चलने वाले हैं। तो एग्ज़ाम जब आपका ख़त्म होगा, मान लीजिए आपका एग्ज़ाम मई एंड में ख़त्म होता है, तो आपका जो रिजल्ट है वो जून एंड तक आने के चांस बनेंगे, ठीक है। जब भी सीबीटी एग्ज़ाम आपका ख़त्म होगा सभी का, ऐसा नहीं कि आपने दे दिया आपका रिजल्ट आज जिस दिन एग्ज़ाम दिया उसके एक महीने बाद आपका रिजल्ट आ जाएगा।
जब सारे लोगों के एग्जाम खत्म हो जाएंगे बैक पेपर के लेफ्ट ओवर के, उसके एक मंथ के अंदर आपका जो रिजल्ट है वो जारी कर दिया जाएगा। दूसरी बात, बैक पेपर हो रहे हैं, आप लोग उसके लिए क्या करेंगे, सिर्फ और सिर्फ एक ही रास्ता आपके पास, अपने आईटीआई से कांटेक्ट कर लीजिए, ठीक है। कोई लिस्ट या कुछ देखने को जल्दी नहीं मिल रही है, आईटीआई से कांटेक्ट करिए, वहाँ पूरी लिस्ट आई हुई है, कितने कैंडिडेट जो है रिशेड्यूल हुआ इनका एग्जाम इस डेट पे हुआ है, इन्हें आप इन्फॉर्म कर दीजिए। दूसरा है, आप क्या करिए, N C B T M I S पे अपनी ट्रेनिंग प्रोफाइल ओपन करिए, उसमें नीचे आपको मिलेगा सी बी टी एग्जाम सेंटर का एक बटन, उस पर क्लिक करके अपना जो है आप C B T exam centre checkout करते रहिए, उसमें भी आपको पता चल जाएगा कब आपका एग्ज़ाम होने वाला है, ठीक है। यही कुछ अपडेट थी, बाकी जो भी अपडेट आएगी उसके साथ हम आपको अगले वीडियो में ज़रूर मिलेंगे। चैनल पे बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, चैनल पे स्टडी की वीडियोज उनको स्टडी करते रहिए, पढ़ाई करते रहिए, जॉब अप्रेंटिसशिप की वीडियोज उनके अकॉर्डिंग जो आपके लिए एलिजिबल हो उसमें आप अप्लाई करिए। टेलीग्राम पे भी जुड़ जाइएगा, वहाँ पे भी हम सारी अपडेट देते रहते हैं। Thank you very much.